हिमाचल प्रदेश के जिला मंडी के तहत तहसील कोटली की लागधार पंचायत में बारात में शामिल एक कार दुर्घटनाग्रस्त हो गई। जानकारी के मुताबिक कार खाई में गिर गई, जिससे एक व्यक्ति की मौत हो गई। मरने वाला दूल्हे का नाना बताया जा रहा है, जबकि दूल्हे के पिता, चाचा और मामा घायल हुए हैं। यह बारात बल से कुम्हारड़ा गांव गई थी। रविवार सुबह विदाई के बाद जब बारात वापस लौट रही थी तो लागधार में कार खाई में गिर गई। स्थानीय लोगों ने घायलों को कार से बाहर निकाला और 108 एंबुलेंस द्वारा कोटली अस्पताल पहुंचाया, जहां दूल्हे के नाना को डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया, जबकि अन्य सभी घायलों को क्षेत्रीय अस्पताल मंडी रेफर किया गया है। एसपी मंडी शालिनी अग्निहोत्री ने हादसे की पुष्टि की है। वहीं सदर थाना प्रभारी इंस्पेक्टर पुरुषोत्तम धीमान ने बताया कि कोटली पुलिस चौकी की टीम ने मौके पर जाकर हादसे के कारणों की जांच पड़ताल शुरू कर दी है।